Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, BPCL में इस बार भी हमारे शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड जो वीकली करते हैं वही अचीव हुए हैं और स्टॉक हमारे 357 के आगे नहीं गया, 362 का टारगेट नहीं दिया। पिछले बार 362 दिया था पर 375 नहीं दिया। इस बार एंट्री में 355 दिया पर 362 नहीं दिया है। और स्टॉक जानबूझ के तो नहीं कर रहा है क्योंकि ये वॉर का इफेक्ट भी हो सकता है। आप आईजीएल देख लो, गुजरात गैस देख लो, एमजीएल देख लो और टाटा पावर को देख लो, ऐसे कई ऑयल कंपनीज के देख, आ, ये भी देख लो, आईओसी देख लो, गेल इंडिया देख लो, सभी स्टॉक फॉल में है, समझ गए। तो ये वॉर का भी इफेक्ट हो सकता है। तो बस आप इतना याद रखना, BPCL में हमारे टारगेट अचीव होंगे, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। और प्रॉमिस इसीलिए है क्योंकि स्टॉक माइनस लेवल में लूज कैंडल परफॉर्मेंस दे रहा है, वो भी अपने प्रीवियस ब्रेकआउट के पास। और दूसरी बात ये भी है, स्टॉक 200 ईएमए का कंप्लीट रिजेक्शन ले रहा है, मल्टीपल टाइम रिजेक्शन। हमारी एंट्री टारगेट अचीव फॉल, हमारी एंट्री टारगेट अचीव फॉल। अभी स्टॉक होगा तो फिर से 340 से 345 पे सपोर्ट लेगा, डेफिनेटली सपोर्ट लेगा। अभी आज की डेट में 346.70 पैसा पे स्टॉक क्लोजिंग दे रहा है, समझ गए। अभी यहाँ पे लूज कैंडल फॉर्मेशन है। अब इस लूज कैंडल फॉर्मेशन में स्टॉक ओवर बॉट भी नहीं हो रहा है, ये भी एक इफेक्ट पड़ेगा हमारे लिए। तो बस मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा, अगर स्टॉक फिर से 345 से लेके 340 के लेवल में देखने को मिले, आप एंट्री ले लो। और दूसरा एमएससीडी के जो लेवल है, मैं आपको इंपॉर्टेंट लेवल समझा देता हूँ इसके अंदर, और कॉमन लेवल्स भी समझा देता हूँ कि हेवी सेलिंग आए तो भी लेवल्स कैसे रहते हैं समझा देता हूँ। दोस्तों ये हेवी सेलिंग लेवल्स है और मैक्सिमम क्लबिंग्स आपको माइनस नाइन पे मिलेंगी हमारी BPCL की, और ये मैक्सिमम है। और कॉमन, कॉमन जो चलता है इंट्रा, हम लोग पोजीशंस जो पकड़ते हैं, ये कॉमन सेलिंग है माइनस सिक्स, और जो रेगुलर चलता है, रेगुलर सेलिंग लेवल है माइनस थ्री। एंड और आप ज्यादा से ज्यादा देखेंगे हेवी सेलिंग कब आता है, हेवी सेलिंग तब आता है जब ये माइनस सिक्स पे जाता है। आप यहाँ पे भी देख लो, यहाँ पे भी देख लो, यहाँ पे भी देख लो, यहाँ पे भी देख लो। अभी ये कहाँ पे, ये माइनस कहाँ पे है, ये माइनस थ्री पे। और हो सकेगा तो जानबूझ के ऐसा पीछे तरीके से क्लब करेगा, फिर इस तरीके से ऊपर लेके जाएगा। क्यों लेके जाएगा? क्योंकि जब ये हैवी फॉल हो रही थी, स्टॉक का लेवल कहाँ था, काफी ऊपर था। अब स्टॉक खुद नीचे है तो ये इतना ज्यादा सेलिंग प्रेशर झेल नहीं सकता है। अगर इतना ज्यादा सेलिंग आएगा तो पब्लिक कोई इंटरेस्टेड नहीं रहेगा, और इसके अंदर कौन घुसेगा, बड़े प्लेयर घुसेंगे, छोटे रिटेलर निकल जाएंगे थोड़ा बहुत लॉस लेके। पर रिटेलर्स को ये नहीं पता है कि इसके अंदर एवरेज करेंगे तो ओवरऑल एवरेज से डबल प्रॉफिट भी उठाया जा सकता है। जब रिटेलर हटता है कुछ बड़ा प्लेयर घुसता है, कोई बड़ा, बड़ा प्लेयर घुस सकता है, हम जान नहीं सकते कौन घुसता है। पर इतना समझाना चाहता हूँ कि BPCL के अंदर जो मैं पोजीशन बताया हूँ उस पोजीशन पे बैठे रहिए। अगर आप स्विंग करना चाहते हैं तो स्विंग भी मिलेगा, पोजीशन करना चाहते हैं तो पोजीशन ट्रेड भी मिलेगा। पर अभी स्टॉक हेवी सेलिंग में नहीं है, नॉर्मल सेलिंग में है, और ट्रेड में बाइंग होना सेलिंग होना कॉमन है। सेलिंग इंट्राडे के हिसाब से होता है, बाइंग वन डे के हिसाब से होता है दोस्तों। यही था मेरा अपडेट BPCL पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.